हेलो व्यूअर्स, कैसे हैं आप सब? उम्मीद करता हूं कि आप सब बिल्कुल ठीक होंगे। तो जिस तरह से आपको पता है, हम यहाँ पे csharp advance की लेक्चर सीरीज़ कवर कर रहे हैं। तो आज के इस लेक्चर के अंदर हम बात करने वाले हैं csharp 10 के अंदर एक बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट फीचर आया था जिसका नाम है file scope namespaces. तो हम आज उसी को डिस्कस करेंगे क्योंकि ये बहुत ज़्यादा यूज़ किया जाता है आजकल की csharp development के अंदर। तो शॉर्ट सी वीडियो होने वाली है, ठीक है। आपने मेक श्योर करना है कि इस वीडियो को एंड तक वॉच करना है। तो वीडियो को स्टार्ट करने से पहले एक छोटी सी रिक्वेस्ट कि अगर आप मेरे चैनल पे फर्स्ट टाइम आए हो और अभी तक आपने मेरा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल भी सब्सक्राइब कर लो, इसके साथ साथ बेल का आइकन भी प्रेस कर लो क्योंकि और भी बहुत सारी वीडियो csharp से रिलेटेड इस चैनल के ऊपर मैं लेके आने वाला हूँ। तो मैं हूँ आपका सर मोहम्मद आदिल और अब हम अपना लेक्चर स्टार्ट करते हैं। तो भाई देखो, file scope namespaces in C sharp 10, ठीक है। सबसे पहले मैं आपको इसका प्रैक्टिकल बताता हूँ, फिर इसके दो पॉइंट्स हैं, ठीक है, वो मैं आपको एंड में बताता हूँ। तो हम आते हैं यहाँ पे visual studio में, ठीक है। यहाँ पे हम एक न्यू प्रोजेक्ट क्रिएट करते हैं, कंसोल ऐप में यहाँ से ले लेता हूँ और इसका नाम यहाँ पे मैं रख देता हूँ file scoped namespace, ठीक है। File scope namespaces मैंने यहाँ पे इसका नाम रख दिया और यहाँ पे आके नेक्स्ट करते हैं, ठीक है। फ्रेमवर्क यहाँ पे मैं कौन सा यूज़ कर रहा हूँ, .net core 6 यूज़ कर रहा हूँ क्योंकि इसी के अंदर csharp 10 का वर्जन सपोर्टेड है। लेकिन आप चाहो तो .net 8 भी सिलेक्ट कर सकते हो। .net 8 के अंदर csharp का 12 वर्जन सपोर्टेड है। और ये जो मैं आज का आपको लेक्चर बताऊंगा ये आप .net 8 में मतलब csharp 12 में भी इंप्लीमेंट कर सकते हो, ठीक है। लेकिन मैं यहाँ पे .net 6 ही यूज़ कर रहा हूँ, ठीक है। तो यहाँ पे आके एप्लीकेशन क्रिएट करते हैं। तो यहाँ पे देखो हमारा प्रोजेक्ट क्रिएट हो चुका है, आपको नजर आ रहा होगा। तो भाई देखो अब मैं इस प्रोजेक्ट के अंदर एक क्लास ऐड करता हूँ, ठीक है। तो यहाँ पे अपने प्रोजेक्ट के ऊपर राइट क्लिक करते हैं, ऐड पे जाते हैं, क्लास यहाँ से सिलेक्ट करते हैं और इसका, इस क्लास का नाम मैं यहाँ पे रखता हूँ ओल्ड वे, ठीक है। मतलब पुराना जो तरीका था उसके अंदर नेम स्पेसेस किस तरह से काम करते थे वो मैं आपको बता रहा हूँ, ठीक है। तो यहाँ पे देखो old way dot C S के नाम से क्लास आ चुकी है। और अब आप यहाँ पे एक चीज नोटिस करो भाई, देखो ये जो आपको namespace नजर आ रहा है ना, इसको हम कहते हैं block scope namespace. File scope namespace जो कि आज का हमारा लेक्चर है वो क्या होता है वो भी मैं आपको बताता हूँ, पहले आप यहाँ पे समझो। देखो ब्लॉक स्कोप namespace के अंदर क्या होता है कि हम यहाँ पे अपने namespace का एक ब्लॉक स्टार्ट करते हैं, मतलब एक स्कोप स्टार्ट करते हैं। स्कोप का मतलब ये जो कर्ली ब्रैकेट ऑन हो रहा है और यहाँ पे कर्ली ब्रैकेट ऑफ हो रहा है, ये है हमारे namespace का ब्लॉक स्कोप, ठीक है। लेकिन file scope namespace का कॉन्सेप्ट थोड़ा सा डिफरेंट है, ठीक है। यहाँ पे देखो इसके अंदर हम क्या कर सकते हैं भाई, देखो इसके अंदर हमें अगर मजीद कोई दूसरी क्लासेस बनानी है तो मुझे इसी namespace का ये जो स्कोप है इसी के अंदर रह के बनानी पड़ेगी, ठीक है। मतलब अगर मैं कोई दूसरी क्लास बनाता हूँ यहाँ पे, ठीक है, तो मुझे इसी क्लास के मतलब इसी namespace के अंदर रह के ये सारा काम करना पड़ेगा, ठीक है। और यहाँ पे आप एक चीज नोटिस करो कि जो namespace के अंदर हम क्लासेस बनाते हैं, क्लासेस के अंदर मेथड्स बनाएंगे, तो यहाँ पे आप एक चीज नोटिस करो कि namespace के अंदर ये वाली जो क्लास बनी हुई है इससे पहले यहाँ पे हमारे पास कुछ इंडेंटेशन है। इंडेंटेशन मतलब कुछ स्पेसेस हैं, कुछ टैब है। और ये क्यों जरूरी होता है, इससे हमें पता चलता है कि भाई ये वाली जो क्लासेस हैं ये इस ब्लॉक स्कोप के अंदर, मतलब इस namespace के स्कोप के अंदर रिलाई करती हैं। और भाई देखो, अगर आप इस तरह से ब्लॉक स्कोप namespace का कॉन्सेप्ट यूज करते हो ना, तो आप इस फाइल के अंदर मल्टीपल namespaces भी बना सकते हो। जिस तरह अगर मैं इसके अंदर एक और namespace बनाऊं, यहाँ पे देखो एक और namespace बनाता हूँ और मैं इसको कह देता हूँ माई एन एस, मतलब माई namespace, ठीक है। तो ये देखो इसी एक फाइल के अंदर देखो एक namespace तो ये हो गया, इसका ये ब्लॉक स्कोप हो गया, और एक ये इसका ब्लॉक स्कोप हो गया। इसका मतलब हम इस फाइल के अंदर मल्टीपल namespaces भी बना सकते हैं। लेकिन भाई देखो मोस्टली क्या होता है कि जो डेवलपर्स होते हैं वो एक फाइल के अंदर एक ही namespace को रखते हैं और उसी के अंदर सारी क्लासेस, इंटरफेसेस वगैरह बनाते हैं। मतलब ऐसा नहीं होता कि एक फाइल के अंदर मल्टीपल namespaces बनाए जा रहे हों, क्योंकि बेस्ट प्रैक्टिस यही है कि हर namespace के लिए हम एक सेपरेट फाइल क्या करते हैं, क्रिएट करते हैं, ठीक है। मतलब यहाँ पे जो भी हमारे पास namespace इस तरह से होता है ना, जिसके ब्रैकेट्स होते हैं, कर्ली ब्रेसेस होते हैं और उसके अंदर हम सारा काम करते हैं, और एक फाइल के अंदर हम मल्टीपल namespaces भी बना सकते हैं, तो ये कहलाता है बेसिकली ब्लॉक स्कोप namespace. लेकिन हम यहाँ पे बात करेंगे आज फाइल स्कोप namespace की, जो कि csharp 10 के अंदर आया था। मतलब csharp 10 से पहले हमें फाइल स्कोप namespace का कॉन्सेप्ट नहीं मिलता था, ठीक है। तो उसके लिए हम क्या करेंगे, यहाँ पे देखो आपने अपने प्रोजेक्ट के ऊपर राइट क्लिक करना है और यहाँ पे ऐड पे जाना है, ठीक है। और ऐड पे सबसे एंड में यहाँ पे आ जाओ, आपको नजर आ रहा होगा न्यू एडिटर कॉन्फ़िग, मतलब एडिटर कॉन्फ़िगरेशन से रिलेटेड हमें कुछ यहाँ पे सेटिंग्स करनी है। तो देखो मैं इसके ऊपर क्लिक करता हूँ तो यहाँ पे देखो एडिटर कॉन्फ़िग की एक यहाँ पे फाइल ओपन हो चुकी है जिसके अंदर आप सेटिंग्स कर सकते हो। और यहाँ पे देखो आपको नजर आ रहा होगा इंडेंटेशन एंड स्पेसिंग, वो जो मैं आपको बता रहा था ना namespace के अंदर क्लास है लेकिन वो क्लास कुछ स्पेसेस के बाद लिखी गई है, तो उसका यहाँ पे बता रहा है। देख रहे हो टैब साइज, इंडेंटेशन साइज 4 4 यहाँ पे स्पेसेस बता रहा है। आप यहाँ पे भी इसकी सेटिंग कर सकते हो अगर आप ब्लॉक स्कोप के साथ काम कर रहे हो। लेकिन हम यहाँ पे काम करेंगे किसके साथ, फाइल स्कोप namespaces के साथ। तो उसकी सेटिंग के लिए आपने यहाँ पे आना है, code स्टाइल के ऊपर क्लिक करना है और यहाँ पे देखो आपको एक ऑप्शन नजर आ रहा होगा namespace डिक्लेरेशंस। और यहाँ पे देखो अभी कौन सा ऑप्शन सिलेक्टेड है, ब्लॉक स्कोप, लेकिन हमें कौन सा ऑप्शन सिलेक्ट करना है यहाँ पे, फाइल scoped, ठीक है। तो फाइल स्कोप के ऊपर मैं क्लिक करता हूँ तो यहाँ से इस सेटिंग मैंने अपडेट कर दी। और अब आपने यहाँ पे देखो टॉप पे आपको सेव ऑल का नजर आ रहा होगा, आपने इसके ऊपर क्लिक करना है और अब यहाँ पे जाके मैं इसको क्लोज करता हूँ। लेकिन अभी आप देखो जैसी मैंने सेटिंग यहाँ पे ऐड की तो ये वाला जो हमारे पास namespace था इसके अंदर कुछ भी चेंजेस आपको नजर नहीं आ रही होंगी, क्योंकि इसके अंदर अगर आपको फाइल स्कोप namespace को इंप्लीमेंट करना है तो मैनुअली करना पड़ेगा। लेकिन अगर मैं यहाँ पे एक दूसरी क्लास ऐड करता हूँ, ठीक है, तो यहाँ पे देखो अपने प्रोजेक्ट के ऊपर मैं राइट क्लिक करता हूँ, ऐड पे चलते हैं और एक मैं न्यू क्लास यहाँ पे ले लेता हूँ और इस क्लास का नाम यहाँ पे मैं कह देता हूँ न्यू वे। न्यू वे मैंने इसका नाम रखा और यहाँ पे आके ऐड पे क्लिक करते हैं। तो अब आप एक चीज नोटिस करो, ये जो आपके पास फाइल है ये फाइल स्कोप नेम स्पेस के ऊपर इंप्लीमेंट हुई है। तो यहाँ पे देखो, यहाँ पे नेम स्पेस का वो जो कर्ली ब्रैकेट थे वो आपको यहाँ पे नजर नहीं आ रहे होंगे, बल्कि यहाँ पे क्या हुआ है कि नेम स्पेस को इस तरह से टॉप पे डिक्लेयर कर दिया गया है और एंड में यहाँ पे देखो सेमीकोलन लगा दिया है, मतलब कोई भी कर्ली ब्रैकेट नहीं है। इसका क्या मतलब है? इसका मतलब है कि आप जितनी भी क्लासेस इस फाइल के अंदर बनाओगे वो सारी की सारी क्लासेस इसी नेम स्पेस के अंदर एनक्लोज होंगी, ठीक है। एक तो ये पॉइंट हो गया, इसका मतलब कि आप जितनी भी क्लासेस बनाओ, इंटरफेसेस बनाओ, जो भी आप बनाओगे वो सारे इसी नेम स्पेस के अंदर आएंगे। तो फाइल स्कोप नेम स्पेस में कर्ली ब्रैकेट के अंदर आपको क्लासेस या इंटरफेसेस लिखने की जरूरत नहीं होती। जस्ट आप यहाँ पे फाइल लेवल के टॉप पे इसको यहाँ पे इस तरह से डिक्लेयर कर लोगे और जितनी चीजें आप बनाओगे वो इसी नेम स्पेस के अंदर आ जाएंगी। और इसका एक और फायदा है कि आप एक फाइल के अंदर सिर्फ और सिर्फ एक ही नेम स्पेस बना सकते हो। जिस तरह यहाँ पे देखो, ये जो ओल्ड वे था इसके अंदर मैं क्या कर सकता था, मल्टीपल नेम स्पेसेस भी बना सकता था एक फाइल के अंदर, लेकिन यहाँ पे ऐसा नहीं है। ये जो फाइल स्कोप नेम स्पेस होता है ना, इसके अंदर आप एक फाइल के अंदर एक ही नेम स्पेस बना सकते हो। अगर मैं यहाँ पे कोई दूसरा नेम स्पेस बनाने की कोशिश करूं, ये देखो मैं यहाँ पे कहता हूँ नेम स्पेस और उसके बाद यहाँ पे मैं कहता हूँ न्यू एन एस, ठीक है, और यहाँ पे आके इसका अगर मैं ब्लॉक बनाऊं तो ये देखो यहाँ पे एरर आ रहा है, और अगर मैं इसके ऊपर माउस लेके जाऊं तो आप एरर पढ़ो, क्या कह रहा है, source file can not contain both file scope and normal namespace declaration. मतलब यहाँ पे बता रहा है कि भाई जो फाइल स्कोप नेम स्पेस की फाइल है इसके अंदर आप दोनों को एक साथ नहीं रख सकते कि फाइल स्कोप भी रखो और इसके साथ साथ जो नॉर्मल नेम स्पेस डिक्लेरेशन होती है वो आप रखो, क्योंकि यहाँ पे क्या होता है कि सिर्फ एक फाइल के अंदर आप एक ही नेम स्पेस बना सकते हो, जो कि एक बेस्ट प्रैक्टिस है, ठीक है। मतलब अगर मैं यहाँ पे कोई दूसरी क्लास बनाता हूँ, ठीक है, यहाँ पे देखो मैं एक दूसरी क्लास बनाता हूँ, न्यू क्लास, ठीक है, और यहाँ पे आके इस तरह से, तो ये दोनों क्लासेस आपके पास इसी नेम स्पेस के अंदर एनक्लोज्ड होंगी, ये आपने याद रखना है। तो भाई देखो ये जो ओल्ड वे था, ये वाली क्लास, ठीक है, इसका मैं ये वाला नेम स्पेस यहां से हटा देता हूं। अगर मुझे इसको फाइल स्कोप के अंदर कन्वर्ट करना है तो मैं क्या करूंगा, यहाँ पे देखो आपका ये जो नेम स्पेस है ना, ठीक है, आपने इसके ऊपर अपना कर्सर रखना है और कीबोर्ड से प्रेस करना है कंट्रोल डॉट। तो जैसे ही आप कंट्रोल डॉट करोगे तो यहाँ पे देखो आपके पास टॉप पे एक ऑप्शन आ रहा है convert to file scope namespace, क्योंकि मैंने एडिटर कॉन्फ़िग के अंदर अपनी सेटिंग चेंज कर ली है। तो यहाँ पे देखो जैसे मैं इसके ऊपर क्लिक करता हूँ तो रिजल्ट देखना, ये देखो वो जो हमारे पास नेम स्पेस था उसका जो कर्ली ब्रैकेट थे वो खत्म हो गए, और यहाँ पे देखो जो क्लासेस से पहले इंडेंटेशन थी वो भी खत्म हो गई, क्योंकि अब ये दोनों क्लासेस हमारे पास इस नेम स्पेस के अंदर क्या होंगी, रहेंगी। तो ये कॉन्सेप्ट होता है बेसिकली आपके पास किसका, फाइल स्कोप नेम स्पेसेस का। तो आजकल के डेवलपर्स इसी अप्रोच को यूज करके क्या कर रहे हैं, अपनी डेवलपमेंट कर रहे हैं, ठीक है। ठीक है, तो अब इसके कुछ थियोरेटिकल पॉइंट्स हैं वो भी मैं आपको बता देता हूँ, ठीक है। यहाँ पे देखो इसका पहला पॉइंट क्या कह रहा है, in C sharp 10 there is a new feature called file scope namespaces. मतलब सी शार्प 10 के अंदर न्यू फीचर आया था। With this feature you can organize code within a file Without the need for explicit namespace declaration. इसका मतलब कि जो फाइल स्कोप नेम स्पेस होता है ना, इसके अंदर आपको खुद से नेम स्पेस और उसके कर्ली ब्रैकेट लिखने की जरूरत नहीं होती। आप क्या करते हो, जस्ट अपना वो जो नेम स्पेस होता है उसे टॉप पे नेम स्पेस के कीवर्ड के साथ डिक्लेयर कर देते हो और उसके बाद जितनी भी क्लासेस इंटरफेस बनाओगे वो सारी उसी के अंदर आएंगी, ठीक है। फिर देखो सेकंड पॉइंट क्या कह रहा है, instead of using braces to define the scope of a namespace, you can declare the namespace at the file level and all code elements within that file will automatically be enclosed within that namespace. मतलब फाइल स्कोप नेम स्पेसेस में क्या करते हो आप, वहां पे ब्रेसेस यूज नहीं करते, ठीक है। मतलब नेम स्पेस का स्कोप डिफाइन करने के लिए आप कर्ली ब्रेसेस यूज नहीं करते, बल्कि आप क्या करते हो कि वो जो आपका नेम स्पेस है उसको फाइल लेवल पे, मतलब टॉप पे यूजिंग्स के बाद आप क्या करते हो उसको डिक्लेयर कर देते हो। और उसके बाद देखो क्या कह रहा है कि जितना भी आपका कोड एलिमेंट्स है वो ऑटोमेटिकली आपके उसी नेम स्पेस के अंदर क्या हो जाते हैं, एनक्लोज हो जाते हैं। तो ये कॉन्सेप्ट होता है बेसिकली किसका, फाइल स्कोप नेम स्पेस का, ठीक है। फिर यहाँ पे देखो क्या कह रहा है, this approach reduces unnecessary boilerplate, improves clarity and makes your code more concise. मतलब यहाँ पे क्या कह रहा है कि ये जो आपके पास अप्रोच होती है ना, ये क्या करती है, वो जो अननेसेसरी बॉयलर प्लेट होता है, बॉयलर प्लेट किसे कह रहा है कि जब भी हम कोई प्रोजेक्ट बनाते हैं, क्लास बनाते हैं, तो उसके अंदर जो पहले से coding आती है ना, उसको कहा जाता है बेसिकली बॉयलर प्लेट। जिस तरह हमने क्लास ऐड की थी तो खुद से उसने क्या किया था, एक ब्लॉक स्कोप नेम स्पेस हमें बना के दे दिया था। तो उस चीज को क्या करता है, रिड्यूस करता है, कम करता है उस चीज को, ठीक है, और क्लैरिटी इंप्रूव करता है। किस तरह से, क्योंकि हमारे पास उसका नेम स्पेस का कोई ब्लॉक स्कोप नहीं होता और उसके अंदर इंडेंटेशन दे के हमने क्लासेस नहीं दी होती, ठीक है। And makes your code more concise, मतलब आपका जो कोड है वो ज्यादा से ज्यादा मुख्तसर हो जाता है, क्या हो जाता है, कंसाइज हो जाता है, क्योंकि उसके अंदर स्पेसेस खत्म हो जाते हैं, इंडेंटेशन वगैरह खत्म हो जाती है, ठीक है। तो ये कॉन्सेप्ट होता है फाइल स्कोप नेम स्पेसेस का csharp 10 के अंदर। तो यहाँ पे हमारा ये लेक्चर हो गया है वाइंड अप। तो अगर आपको मेरी वीडियो पसंद आई है तो मेरा चैनल जरूर सब्सक्राइब करके जाना, इसके साथ साथ बेल का आइकन भी प्रेस करना, क्योंकि और भी बहुत सारी वीडियो csharp से रिलेटेड मैं इस चैनल के ऊपर लेके आने वाला हूँ। तो मुझे अपनी दुआ में याद रखना, मिलते हैं इंशाल्लाह नेक्स्ट लेक्चर में, तब तक के लिए दीजिए इजाजत, अल्लाह हाफिज़।